नमस्कार दोस्तों आपको बताएंगे इस वीडियो में कि अगर आपने बिहार पोस्टमेटिक एसकोलर्शिव के फॉर्म को फाइनल समीट कर दिया है तो आपके लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज है कि अभी अभी जो है सबको एक मेसेज आना शुरू हो चुका है बहु जो है इस तरह का दिखता है वो संफून जानकारी देंगे देने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बाराई है चैनल को लाल अंतन दावा कर सक्राइब कर लेजिगा सान्य को प्रेस कर लेजिगा इस तरह की अप्डेट पाने के लिए यह पूरा वीडियो का जो क्रेडिट है जाता है राज नरायन को क्योंकि उनके द्वारा यह मुझे जनकारी मिली तभी मैं इस वीडियो को बना पा रहा हूँ मैं आपको बता दूँ कि जनकारी बहुत ही इंपोर्टेंट था क्योंकि बहुत लोग बहुत दिनों से बता रहेते कि उनका जो है इंसिट्यूट वेरिफिकेशन में पेंडिंग बता रहा है और जो है उनका अगे नहीं बढ़ रहा है तो उन लोग के लिए गुड न्यूज है कि उन लोग का जो है प्रूबल मिलना शुरू हो चुका है क्या कैसे आई जानकारी देते हैं लेकिन है ने दे नेसे पहले आ सब्सक्रा monetary करें कि अगर भी उच्ण का किसी बढ़ जानकारी है але हुझ वाट्सप नंबर के जरी ça कर सकते हैं बिंद्गूल मुझे आपने screenshot के माध्यम से किसी भी तरह की जानकारी ऑस्ते पूश सकते हैं आप और अपना user ID पास्तों मुझे किसी के साजाने की जाएगी और कोशिस करेंगे कि आपका जो प्रस्टनल लीटेल है वो सेर ना हो अदरबाइस कोशिस करेंगे ये कि जो है आपके पास अब्रेट आए वो दूसरे के पास भी पहुंचना चाहिए जिस तरह से भी राज नारायन जी ने हमें अपना साजा किया डिटे यूर एप्लिकेशन नंबर इतना इस हैज बिन एपसेप्टेड एट इंसिट्यूट लेवल पोस्टमेटिक एसकलर सी बिहार गवर्मेंट यानि की इंसिट्यूट लेवल से जो है सबका वेरिफाय होना सुरू हो चुका है इस तरह का मेसेज आ रहा है क्या आपको आया है बिल्कुल अकर आया होगा तो कॉमेंट बाक्स में बताईएगा कि आ गया है नहीं आया है तो ही बताईगा कि कितना दिन से आपका पेंडिंग पड़ा हुआ अधर भाई जब यहां पीस परकार से जब मैंने देखा कि चलो भाई यहां तो इस तरह का मेसेज आ चुका जब तो वो लोग अपने डेस्बॉड में लॉग इन होका जो है यहां से अपने अपने कॉलेज का जो है नबर नाम से उनको कॉल करें और उन सर से पूछ यहां एक चीज और अगर आपने फॉर्म को फाइनल समिट कर दिया है तो हार्ड कॉपी यानि कि जो भी डोकॉमेंट है दस्तावेज हैं वो सभी जाकर अपने कॉलेज में जाके जमा कर ही दीजेगा हलाकि इसके इसके पॉर्टल पर यह बताया गया कि अगर आप फॉर्म को फाइनल समिट कर देते हैं तो कॉलेज में जमा करने किया सकता नहीं है लेकिन आप ऐसा गलती बिल्कुल मत कीजेगा ऐसे में बहुत चातराओं का जो है आप दन रिजेक्ट हो जा रहा है किसी ने किसी कारण से डिफेक्टिव गोसित कर दिया जा रहा है तो यह गलती आप ना करेंगे अगर आप फॉर्म को फाइनल समिट कर दी हैं जो भी आपके दस्तावेज हैं उसको हाड़ को फिरिंट ले लेंगे हरी चीज़ का और जाके अपने कॉलेज अपने इंसिट्यूट में जाके जमा करें ताकि आपका जल्द से जल्द वेरिफिकेशन हो पाए और इससे में आपको किलर कर दूं आप जो है यहां से भी नॉडल ओफिसर का नाम जो वेरिफाई करेंगे उनका नमबर देना चाते हैं या हमसे पूछना चाते हैं तो हमारे वाटसट अपने पूस्ट सकते हैं और आपको मैं बता दूँ यह वीडियो को मिला के जो है राज नर्य नकों जाता है कि मुझे बाहर बार बता रहेते कि जो है इस तरब आपको दिखाए तो अगर आपको तक मेसेज नहीं आया है तो आप जाके आड़ को पी जाके जमा करें और बहुत इसे चाथ-छाथ-चाथ है कि जिन्हों ने कॉमेंट किया जो हमें बताया कि मैं अपने अपने गया तो वहां के जो नोड़ल ऑफिसर हैं जो की डैस्बोर्ट पर सो कर रहा है उनको कहना है कि अभी तक जो तो आप वेट कर लीजिए आपको कर दिया जाएगा हाँ लेकिन आप प्रेसर बनाए रखिए अपने कॉलेज अपने इंस्ट्यूट या फिर आपने नॉडल ओफिसर पर ताकि वो जल्द जद आपके आविदन को वेरिफाई कर पाएं उमीद करते हैं आप हमारा यह सठीक ज दनकारी पाने के लिए बैं रहेएगा मिलते हैं आगले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद